Hello friends, welcome to Divya Ayurvedic centre BAMS. Friends, आज हम पढ़ने जा रहे हैं संस्कृत का वैद्यकीय सुभाष साहित्यम का अध्याय नंबर सिक्स, जिसका नाम है व्यायाम विज्ञानियम। ठीक है, इससे पहले हमने पांच चैप्टर्स को पढ़ लिया है, आज हम सिक्स चैप्टर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि अगर एग्ज़ाम में कोई भी श्लोक आता है तो हमें उसकी दो चीज़ें लिखनी होती हैं, एक उसके संदर्भ और दूसरा उसका व्याख्या। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि संदर्भ क्या होता है और उसको लिखते कैसे हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स हमें जो संदर्भ होता है, संदर्भ के लिए हमें हर चैप्टर के हर श्लोक में से कुछ ना कुछ वर्ड्स याद करने होते हैं, ताकि हम उन वर्ड्स को देखते ही ये समझ जाएं कि वो किस चैप्टर से आया है। ठीक है, जैसे सबसे पहले मान लो हमारे सिक्स चैप्टर का ये फर्स्ट श्लोक एग्जाम में आ रखा है और उन्होंने बोला है कि इसके संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। ठीक है, इस श्लोक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले हम इसके संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ किस तरीके से लिखते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो हमें जैसे कि हमने मान लो इस श्लोक में से दो वर्ड्स याद कर रखे थे कि दो वर्ड्स वो तो हम व्याख्या के लिए बताएंगे। सबसे पहले संदर्भ के लिए तो आप इसमें से कोई भी एक चीज़, मतलब पूरे चैप्टर में किस चीज़ के बारे में मेनली बताया गया है उसको याद रखना। ठीक है, तो जिस तरीके से इस चैप्टर का ही नाम क्या है, व्यायाम विज्ञानियम, मतलब इस चैप्टर में व्यायाम के बारे में बताया गया होगा। ठीक है, कोई भी ऐसा श्रम जिससे हमारे शरीर दृढ़ होता हो, हमारे शरीर को फ़ायदा होता हो, वो सब अगर आ जाता है तो समझ जाना कि यह हमारे सिक्स चैप्टर के व्यायाम विज्ञानियम से आया है। ठीक है, जो भी उसमें अगर कोई व्यायाम की बात की जा रही है या डायरेक्ट व्यायाम वर्ड आ रहा है तब तो और आसानी हो जाएगी कि वो सिक्स चैप्टर का है। वरना अगर व्यायाम की हानि, व्यायाम से करने वाले लाभ या फिर कोई भी ऐसी कसरत कर जिससे हमें कुछ लाभ हो रहा है, हानि हो रही है, ठीक है, तो ये सब अगर बातें आती हैं तो आप समझ जाना ये हमारे सिक्स चैप्टर से आया है। तो ये सब जानने के बाद आप किस तरीके से इसके संदर्भ को लिखेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो संदर्भ आपको इस तरीके से लिखना है कि प्रस्तुत पद्यखंड हमारी पाठ्यपुस्तक वैद्यकीय सुभाष साहित्यम के अध्याय नंबर सिक्स के, ठीक है, अध्याय नंबर सिक्स से लिया गया है। ठीक है, जिसका नाम है व्यायाम विज्ञानियम। ठीक है, इस अध्याय में व्यायाम के बारे में बताया गया है, व्यायाम से होने वाले लाभ, होने वाली हानि, ठीक है, इन सब बातों पे बातों को बताया गया है। ठीक है, आप इस तरीके से इसकी पहले तो संदर्भ लिख लेंगे, इसके बाद आप लिखेंगे इसकी क्या व्याख्या। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को। दूसरी चीज़, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपके फ़ायदे की है, आपको इससे कोई फ़ायदा हुआ है या फिर नहीं हुआ है। और अगर कोई मिस्टेक है, कोई गलती है तो आप मुझे सजेशन ज़रूर देना कि आप इस चीज़ को ठीक कर लें, तो मैं और अच्छे से कोशिश करूँगा कि अगला लेक्चर और अच्छे से बना सकूँ। ठीक है, या फिर अगर मैं बहुत फास्ट बोल रहा हूँ तो भी आप मुझे बता सकते हैं, बहुत धीरे बोल रहा हूँ तो भी, मतलब कोई सी भी आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम संस्कृत वैद्यकीय सुभाष साहित्यम का अध्याय नंबर सिक्स, व्यायाम विज्ञानियम, ठीक है। सबसे पहले हम इसमें देखेंगे इसका फर्स्ट श्लोक। कुल मिला के हमें फ्रेंड्स इस चैप्टर को नहीं पढ़ना है, याद रखना, ना हमें इसके हर श्लोक को याद करना है, ना हमें उस श्लोक के हर वर्ड्स के हिंदी को याद रखना है, ना हिंदी को जानना है, ठीक है। हमें कुल मिला के सबसे पहले इस पूरे श्लोक में से दो चार तीन चार पाँच वर्ड्स को याद रखना है, जितना आप रख सको, ठीक है। इससे हमें पता चल जाएगा कि उन वर्ड्स को देख के हम समझ जाएंगे इस चैप्टर से आया, पहली बात। दूसरी, उन दो तीन वर्ड्स की अगर हमें मीनिंग पता होगी तो उन मीनिंग को हम पढ़ते ही अंदा मतलब हमें इसकी जो हमने हिंदी पढ़ी होगी वो हमें याद हो जाएगा, ठीक है। तो इस बुक की जो लैंग्वेज है हिंदी वाली वो काफ़ी हार्ड है, ठीक है, आप इसको मत भूल जाओ। सबसे पहले मैं इसमें वर्ड्स के थ्रू आपको हिंदी बताऊंगा, उसके बाद एक पूरी लाइन हिंदी की बताऊंगा, वो आप नोट कर लेना, ठीक है। आराम आराम से वीडियो को चला के आप उन लाइनों को नोट कर लेना, वो लाइनें आसान हैं, उनको आप फिर याद करना, ठीक है। तो छठे चैप्टर का फर्स्ट श्लोक क्या है, तो तुल भ्रम गुणाकर्ष धनुराकर्षणादिभिः आयामो विविधो अंगानाम व्यायाम इति कीर्तता, ठीक है। वैसे आपको कोई ज़रूरी नहीं है ये पढ़ना आता हो या ना आता हो या इनकी कोई आपको प्रैक्टिस करनी है पढ़ने की, ऐसा कुछ नहीं है, ना आपको इसे पढ़ना है। बस कुल मिला के आपको इस श्लोक में से याद रखना है। सबसे पहले ये व्यायाम वर्ड, ये व्यायाम वर्ड देखते ही आप समझ जाना ये सिक्स चैप्टर का श्लोक है। उसके बाद आप याद रखना तुल भ्रम गुणाकर्ष, ठीक है, यानी कि इतना अगर आपको दिख जाता है इस श्लोक में, ऐसा कोई श्लोक जिसमें तीन वर्ड अगर आपको मिल जाते हैं तो समझ जाना वो श्लोक यही वाला है। मेनली इस श्लोक में क्या बताया है कि हमें व्यायाम की परिभाषा कह सकते हैं इसको, ठीक है। इस श्लोक में हमें व्यायाम की परिभाषा बताई है या उसकी व्युत्पत्ति बताई है, ठीक है। तो तुल भ्रम गुणाकर्ष मतलब क्या हुआ, तुल मतलब होता है मुदगर, ठीक है, यानी कि आपने मूवीज़ में देखा होगा वो गदा जैसा जो होता है चारों तरफ लोग घुमा के कसरत करते हैं, तो उसे हम तुल कहते हैं। भ्रम गुणाकर्ष मतलब हो गया रस्सा खींचना, ठीक है। धनुराकर्षण आदि भी मतलब हो गया कि धनुष चलाना, ठीक है, धनुष चलाना। आयामो विविधो अंगानाम मतलब कि विविध अंगों का जो आयाम होता है, आयाम मतलब कि जो श्रम क्रिया होती है, विभिन्न अंगों की जो श्रम क्रिया होती है उसे हम क्या बोलते हैं, व्यायाम इति कीर्तता, यानी उसे हम व्यायाम कहते हैं, ठीक है। तो व्यायाम किसे कहते हैं, तो अब मैं नॉर्मल हिंदी बताने जा रहा हूँ, आप इसे नोट करना, ठीक है। व्यायाम किसे कहते हैं, मुदगर घुमाना, रस्सी खींचना या धनुष चलाना आदि से शरीर के अनेक अंगों में आयास यानी श्रम की क्रिया होता है, उसे ही व्यायाम कहते हैं, ठीक है। आपको टोटल ये हिंदी लाइन याद रखनी है, ठीक है, श्लोक नहीं याद करना है, लेकिन ये हिंदी वाली लाइन आपको याद करनी है। और ये याद रखना है कि अगर तुल भ्रम गुणाकर्ष आता है या फिर आयुर्वेद की परिभाषा, ओ सॉरी व्यायाम की परिभाषा आती है तो आपको ये लाइनें लिख के आनी है, ठीक है।
इसके बाद हम देखेंगे श्लोक नंबर दो। श्लोक नंबर दो क्या है कि शरीर आयास जनकम कर्म व्यायाम संगीतम, ठीक है। इसमें भी यही बताया है कि व्यायाम क्या होता है। तो जो शरीर का शरीर के आयास होते हैं, ठीक है, यानी शरीर से जो आयास उत्पन्न करने वाले सभी कर्म व्यायाम कहलाते हैं। इस लाइन को आप लिख लेना, एक काम करो, ठीक है। नॉर्मली अगर ये श्लोक वैसे आएगा भी नहीं, अगर आ भी जाता है तो व्यायाम संगीतम वर्ड आप याद रखना कि व्यायाम की संज्ञा किसे कहते हैं, यानी कि व्यायाम किसे कहते हैं, तो जो शरीर में आयास उत्पन्न करने वाले सभी कर्म होते हैं, चाहे रस्सी खींचना, धनुष चलाना, कोई भी कर्म, तो व्यायाम कहलाता है, ठीक है। इसके बाद अगला श्लोक हम देखेंगे व्यायामः स्थैर्यकराणाम, अर्थात जो व्यायाम, इसमें व्यायाम ही बताया कि उसके गुण क्या होते हैं। तो व्यायाम के गुण क्या होते हैं, स्थैर्यकरण, स्थैर्य मतलब क्या हो गया, स्थिरता, यानी जो हमारे शरीर में स्थिरता उत्पन्न करे या हमारे शरीर को दृढ़ बनाए, उसे हम क्या कहते हैं, व्यायाम कहते हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखना, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों श्लोक में क्या बताया गया है, व्यायाम के परिभाषा, व्यायाम के गुण, व्यायाम क्या होता है, ठीक है। तो हमें देखो थर्ड श्लोक में भी व्यायाम है, सेकंड श्लोक में भी व्यायाम है, संगीतम व्यायाम संगीतम, और फर्स्ट श्लोक में तो व्यायाम था ही, यानी ये तीनों आ गए तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है। आपको पता ही है कि ये व्यायाम चैप्टर से आया है, आप इसके संदर्भ आराम से लिख दोगे और व्याख्या भी आसानी है, ठीक है। इसके बाद फोर्थ श्लोक में भी आप देख लो व्यायामश्च, अर्थात इसमें भी व्यायाम आया है, ठीक है। कहाँ पे व्यायामश्च अगर आपको दिख रहा हो तो ये मैं आपको इसके अंदर, चलो छोड़ो, व्यायामश्च ये सेकंड लाइन में शनैर विद्या च धर्मश्च व्यायामश्च, ठीक है, यानी कि व्यायाम का नाम इसमें भी आया है। तो अगर ये श्लोक भी आ जाए तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि हमारे सिक्स चैप्टर से आया है, ठीक है। अब इसको सबसे आसान श्लोक यही है। तो इस श्लोक में क्या है, शनैर अर्थ, मतलब कि हमें धीरे धीरे धन का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। शनैः पंथा मतलब धीरे धीरे मार्ग गमन करना चाहिए। वैसे मैं इसकी अभी टोटल लाइन आपको बता दूंगा हिंदी में आसान वाली, ठीक है। शनैः पर्वत मा, मारुहित मतलब कि धीरे धीरे हमें पर्वत चढ़ना चाहिए। शनैर् विद्या च धर्मश्च, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि विद्या और धन का जो साधन है उसे भी हमें धीरे धीरे करना चाहिए, ठीक है। तो व्यायाम शनैः शनैः मतलब इसी प्रकार व्यायाम भी धीरे धीरे करते हुए अभ्यास पूर्वक हमारे जो शरीर है उसे दृढ़ बनाना चाहिए, या फिर अगर हम धीरे धीरे इसी प्रकार व्यायाम करते रहेंगे तो हमारा शरीर दृढ़ हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको शनैः अर्था शनैः पंथा शनैः मारुहे तो ये भी अगर आ जाता है, व्यायामश्च ये भी नाम अगर आ जाता है तो आपको इसकी हिंदी बुक वाली याद नहीं करनी है, मैं आपको आसान लैंग्वेज में बता रहा हूँ, ये लाइन आप याद रखना और यही वहाँ पे लिख के आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है, पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो इसकी हिंदी बनती क्या है मेनली, शनैः अर्था मतलब धनोपार्जन धीरे धीरे करना चाहिए, ठीक है। रास्ता धीरे धीरे चलकर पार करना चाहिए, पर्वत की चढ़ाई धीरे धीरे करनी चाहिए, विद्या और धर्म का साधन भी धीरे धीरे करना चाहिए। इसी प्रकार व्यायाम भी धीरे धीरे करते हुए अभ्यास पूर्वक बढ़ाने से शरीर दृढ़ होता है, ठीक है। ये हमारा क्या था, फोर्थ नंबर का श्लोक, ठीक है। आपको अगर इसकी वो notes भी चाहिए तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करना, ठीक है। वहाँ पे ग्रुप है, आप व्हाट्सएप पे के ग्रुप को ज्वाइन करो और उसके लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा व्हाट्सएप के ग्रुप का लिंक, उसमें आप एक बार मैसेज कर देना अगर इसके notes चाहिए होंगे तो मैं आपको इसके आसान हिंदी वाले notes दे दूँगा, ठीक है। जो मैं बोल रहा हूँ वो अगर आपको नहीं लिखना है तो उसके notes मैं ग्रुप में भेज दूँगा, ठीक है। फिर उसके बाद फिफ्थ नंबर का श्लोक क्या है, तो स्थाने समवतान समवताम सक्तया व्यायामे वृद्धिर अंगिनाम, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि हमारे जो शरीर है, ठीक है, मतलब कुल मिला के इसके अंदर क्या बताया गया है, पहले तो ये श्लोक जो है इसमें ऊपर वाली लाइन में बताया गया है कि अगर हम व्यायाम को उचित मात्रा में करते हैं तो उससे क्या लाभ है, और नीचे वाली लाइन में बताया है कि अगर हम उसे व्यायाम को शक्ति से अधिक करते हैं तो उससे क्या हानि है, ठीक है। तो ये आप याद रखना। दूसरी बात, इसमें भी व्यायाम का वर्ड आ गया है, मतलब आप समझ जाना कि इसके अंदर व्यायाम की बात करी गई, यानी सिक्स चैप्टर से आया हुआ है, इसकी आप संदर्भ आसानी से लिख लेंगे। रही बात इसकी व्याख्या की, तो ये याद रखना कि ऊपर वाली लाइन में वृद्धि अंगिनाम मतलब किसी चीज़ की वृद्धि हो रही है, ठीक है, यानी कि अगर वृद्धि हो रही है तो मतलब लाभ हो रहा है, ये पक्का है, ठीक है। तो अब आपको लिख देना है, आप खुद ही सोचो कि जो व्यायाम से क्या लाभ होगा। तो यहाँ पर देखो, व्यायाम से अगर हम शक्ति के अनुसार व्यायाम करते हैं तो हमारा शरीर जो है वो समूहान बनता है और राजाओं की जो संपदा है उनकी वृद्धि होती है, ठीक है। अयथा बलम आरंभो निदानम क्षय संपदा, क्षय मतलब क्षय हो रहा है यानी कम हो रहा है कोई चीज़, तो अगर हम शक्ति से अधिक व्यायाम या उद्योग करते हैं तो उसका जो मूल कारण है वो क्या होगा कि राजाओं के जो संपदा है उनका क्षय होगा, ठीक है। तो अगर हमें एग्ज़ाम में अब लिखना कैसे है ये तो समझने के लिए था, तो हमें लिखना इस तरीके है कि शक्ति के अनुरूप अगर व्यायाम या उद्योग करने से समूहान और राजाओं की संपदा की वृद्धि होती है, और अगर हम शक्ति से अधिक उद्योग या व्यायाम करते हैं तो उससे राज्य संपदा का क्षय होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला जो है उसमें भी क्या बताया गया है कि व्यायाम के लाभ ही बताया गया है या हानि, इसमें क्या बताया व्यायाम से क्या हानि होती है अगर हम अनुचित मात्रा में कर ले तो। तो अयथा बलम आरंभ प्राणोपरोधिनाम, प्राणोपरोधिनाम मतलब परोधिनाम मतलब होता है कि विरोध करना, अवरोध होना, ठीक है। तो अयथा बलम मतलब वही हो गया कि यथा यथा बलम होता तो मतलब शक्ति अनुसार, अयथा बलम है मतलब कि हमें शक्ति से अधिक व्यायाम करने से हमारे प्राणों मतलब प्राण की या आयु की परोधिनाम मतलब की बाधा उत्पन्न होती है, अवरोध उत्पन्न होता है, यानी कि हमारे आयु में बाधा उत्पन्न होती है, ठीक है। यानी शरीर से अधिक व्यायाम हमारे आयु में बाधक होती है, ठीक है। ये भी आप लिख सकते हैं, वैसे एग्जाम में ये भी बहुत मुश्किल ही है कि ये आएगा, ठीक है।
फिर इसके बाद हमारा अगला श्लोक है। अगले श्लोक में अभी आपको सारे वर्ड्स या पूरा श्लोक नहीं याद करना है। इसके अंदर भी आपको सबसे पहले ढूंढना है कि व्यायाम से रिलेटेड कोई चीज़ है या फिर नहीं है, ठीक है। तो ये आपको सबसे पहले कोई भी श्लोक आए तो अगर आपको सिक्स चैप्टर पर शक है तो आप सबसे पहले ये ढूंढेंगे कि व्यायाम से रिलेटेड उसमें कुछ बताया गया है या नहीं। अगर बताया गया है तो आपको पता चल जाएगा वो इसी चैप्टर से है और फिर आप इसके संदर्भ को लिख देंगे, ठीक है। ठीक है, इस श्लोक में सबसे पहले आप याद रखना कि मेदच्छेद कृशोदरम, ठीक है, मेदच्छेद कृशोदरम लघु, ठीक है, ये तीन वर्ड्स को याद रखना। इसमें इसका मतलब क्या है, मेदच्छेद मतलब होता है चर्बी का नाश, और कृशोदरम मतलब कृशता शरीर में, और लघु मतलब होता है हल्का, ठीक है। तो इन तीनों वर्ड यानी चर्बी का नाश हो रहा है तो हम अगर व्यायाम करते हैं तो चर्बी का नाश होता है, शरीर भी पतला होता है, हल्का भी होता है, तो ये सब किसके लक्षण हैं, तो व्यायाम के लक्षण हैं, ठीक है। तो आपको ये इससे अंदाज़ा लग जाएगा कि ये इसी चैप्टर का श्लोक है और फिर आप इसकी व्याख्या और संदर्भ दोनों लिख सकते हैं, ठीक है। अब इस श्लोक की हिंदी को याद रखने के लिए हमें सबसे पहले इसको अलग तरीके से पढ़ना होगा, ठीक है। इसके लिए हमें सबसे पहले ऊपर की लाइन ना पढ़कर हम नीचे से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे लास्ट वाली लाइन को आप सबसे पहले पढ़ो तो आसानी से श्लोक समझ में आएगा, ठीक है। सबसे लास्ट वाली लाइन क्या है, मिथ्यैव व्यसनम वदंती, ठीक है, यानी कि मृगई, ठीक है, मृगई, ओ सॉरी मृगया, मृगयामी द्विग्वेद विनोदः कुतः, ठीक है, विनोद मतलब है, इसको आप अलग भी लिख सकते हैं, ठीक है, मृगया, मृगयामी द्विग विनोदः कुतः, ठीक है। तो इसमें बताया क्या गया है कि मृगया जो होती है, ठीक है, यानी हिरण या मृगया कह लो, तो लोग मृगया को व्यर्थ में ही व्यसन बताते हैं, ठीक है। मिथ्या मतलब व्यर्थ में ही, व्यसन मतलब व्यसन, वदंती मतलब बताते हैं, यानी कि मृगया को व्यर्थ में ही लोग व्यसन बताते हैं, ठीक है। क्यों क्यों और आगे मृग मृगयामी विनोदा कुतः, मतलब जो मृगया होती है उसे लोग व्यर्थ में ही व्यसन बताते हैं, बल्कि इससे ज़्यादा विनोद हमें और कहाँ से प्राप्त होगा। ये हो गया हमें इस लाइन की मीनिंग, ठीक है। अभी आप सिर्फ मीनिंग मीनिंग को ध्यान रखना, बाद में फिर सबको इकट्ठा कर दोगे तो इसका आसानी से आप व्याख्या कर दोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है, मान लो ये श्लोक आ गया, सबसे पहले इस श्लोक में आप देखोगे मेधच्छेद कृशोदरम लघु, ठीक है, इन तीनों वर्ड्स को देख के आपको पता चल गया तो कि ये श्लोक इससे आया है, इस सिक्स चैप्टर से आया है। आप इसके संदर्भ लिखोगे। उसके बाद व्याख्या के लिए आप सबसे पहले नीचे वाली लाइन को देखोगे। नीचे वाली लाइन में जो बताया गया है उसको ये कि मृगया, ठीक है, मृगया, तो यहाँ से मृगया, मृगयामी दिग्विनोदा में से मृगया को ले लो, तो मृगया मिथ्या मतलब व्यर्थ में, व्यसनम मतलब व्यसन बताते हैं, वदंती मतलब बताते हैं, बल्कि मतलब मृगया जो है वो व्यसन नहीं है, बल्कि विनोदा कुता मतलब इससे ज़्यादा विनोद कहाँ से प्राप्त होगा, कुता मतलब कहाँ से प्राप्त होगा। क्यों? क्योंकि यही तो यही तो मेदा को नष्ट करता है, ठीक है, मेदा छेद। अब ऊपर वाली लाइन पे आ जाओ, यही तो मेदस को, मेदस छेद मतलब मेदा को नष्ट करता है या चर्बी का नाश करता है। कृशोदरम मतलब हमारे शरीर को कृश बनाता है और लघु मतलब हल्का बनाता है, ठीक है। उसके बाद हमारा ये ये जो था मृगया, वो हमारे शरीर को श्रय के योग्य बनाता है, ठीक है। जिन प्राणियों का शिकार किया जाता है उसके मन के भय एवं क्रोध के भाव पढ़ने को मिलते हैं। चला हुआ बाण जब लक्ष्य को वेध करता है तो आत्मगौरव बढ़ता है, अतः इससे बढ़कर अधिक विनोद कहाँ से प्राप्त होगा। ये हो गई इसकी टोटल मीनिंग। अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि भय क्रोधयो, ठीक है, यानी कि भय और क्रोध, मतलब कुल मिला के यहाँ पर बताया गया है मृगया। मैं आपको बताता हूँ, मृगया मतलब होता है हिरण, ठीक है। हिरण का जो शिकार करते थे उसको यहाँ पर अच्छा बताया गया है, बेकार नहीं बताया गया है, बस कुल मिला के मतलब ये है, ठीक है। अब सबसे पहले देखो मिथ्या वैष्णव वसंती, ठीक है, यानी कि मृगया यानी कि हिरण का जो शिकार करना होता है वो लोग फालतू में व्यसन बताते हैं, उससे अधिक विनोद कहाँ से प्राप्त होगा, ये हमारी लास्ट लाइन में से हो गया। इसके बाद जो भी हम अगर हिरण का शिकार करते हैं तो उससे क्या क्या होता है, तो उससे हमारे शरीर में चर्बी का नाश होता है, ठीक है। कृशोदरम यानी शरीर में कृशता आती है, शरीर हल्का होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला है ये कि हमारा जो जो भी प्राणी का शिकार किया जाता है, ठीक है, जो भी प्राणियों का शिकार किया जाता है उसके मन के भय एवं क्रोध के भाव को भी पढ़ने को मिलता है, ठीक है। भय क्रोधयो यानी भय और क्रोध के क्रोध के भाव को भी पढ़ने को मिलता है, ठीक है। इसके बाद उत्कर्षा सा च धन्विनाम यदि सवाह सिद्धंति लक्ष्य चले, ठीक है, अर्थात अगर धनुष जो होता है, धनुष से निकला हुआ बाण अगर अपने लक्ष्य को वेध करता है, ठीक है, लक्ष्य सिद्धंति मतलब लक्ष्य को अगर सिद्ध कर देता है तो उससे जो हमें आत्मगौरव बढ़ता है, उत्कर्षा मतलब आत्मगौरव बढ़ता है, ठीक है। तो आपको तीन बातें याद पता चली, अगर कोई आदमी मृगया का शिकार करता है तो वो कोई व्यसन नहीं है, बल्कि उससे तीन फायदे होते हैं। क्या क्या? शरीर में चर्बी का नाश होता है, शरीर पतला होता है और हल्का होता है, ठीक है। दूसरा, हमारा जो जो शिकार कर रहा होता है उसके मन से हमें भय और क्रोध के जो भाव होते हैं वो पढ़ने को मिलते हैं। तीसरा कि अगर वह बाण जो हमने चलाया है वो अगर हमारे शिकार को भेद देता है तो इससे हमारा आत्मगौरव बढ़ता है, ठीक है। तो ये थी टोटल इस श्लोक की मीनिंग। इसके बाद हमने ये श्लोक कंप्लीट पढ़ लिया है, इसमें यही है, ठीक है। इसके बाद हम अगला श्लोक देखेंगे। अगला श्लोक क्या है? खिन्नम विनोदयति मानस मा, आ, मानस मातनोति, ठीक है। खिन्नम विनोदयति मानस मान मातनोति स्थैर्यम चले वपुषी लाघव माद धाति, ठीक है।
ठीक है, उत्साह बुद्धि जननी रण कर्म योग्याम राज्ञाम मुधैव मृगयाम व्यसनम वदंती। ठीक है, यानी इसके अंदर भी हमें कुल मिला के यही बताया गया है कि जो हिरण का शिकार है, यानी मृगा मृगया का जो शिका, शिकार है वो व्यसन नहीं है, उससे फ़ायदा ही होता है। ठीक है, यानी वो विनोद भी है, यही इसमें भी बताया गया है। तो सबसे पहले आप याद रखना मृगया व्यसनम अगर देख लो तो आप समझ जाना सिक्स चैप्टर का श्लोक है। इसके पहले आपने देखा था जो इसमें भी था व्यसनम, ठीक है, व्यसनम भी है और मृगया भी है। तो ये दोनों वर्ड अगर आपको मिल जाते हैं तो इससे आप अंदाज़ लगा लेना ये सिक्स चैप्टर का है, आपको संदर्भ लिखने में आसानी होगी। फिर इसके बाद हम देखेंगे इसकी व्याख्या को। तो इसकी व्याख्या में क्या है, बस इतनी ही है इसकी व्याख्या कि इसके अंदर भी बताया गया है कि जो मृग मृगया होती है वो मनोविनोद के लिए होती है, विनोदयति यानी कि मनोविनोद के लिए होती है। ठीक है, इसके बाद दुर्बल को बल प्रदान करती है। ठीक है, स्थैर्यम चले वपुषी, ठीक है, यानी कि जो मतलब जो हमारा शरीर यानी दुर्बल है उसको बल प्रदान करती है, क्योंकि हम इसके थ्रू मेहनत कर रहे हैं, यानी ये भी एक कसरत का ही तरीका है। ठीक है, शरीर में लाघव मादेधाति मतलब शरीर में लघुता उत्पन्न करती है। ठीक है, उत्साह बुद्धि जननीम, जननीम मतलब उत्पन्न करना। ठीक है, तो हमारे शरीर में उत्साह और बुद्धि को उत्पन्न करती है और रण कर्म योग्याम यानी कि युद्ध कर्म के लिए भी योग्य बनाती हैं। किसको? राजाओं को, राज्ञाम, ठीक है, राजाओं को योग्य के लिए मतलब युद्ध के कर्म को भी करने के योग्य बनाती हैं। ठीक है, तो अब इसकी टोटल मीनिंग क्या होगी, तो मृगया जो है वो मनोविनोद के लिए होती है, दुर्बल को बल प्रदान करने के लिए होती है, शरीर में लघुता उत्पन्न करने के लिए होती है और उत्साह एवं बुद्धि को बढ़ाती है। इससे राजाओं को युद्धाभ्यास भी हो जाता है, अतः मृगया केवल मात्र व्यसन नहीं है। ठीक है, ये था हमारा ये लास्ट ये वाला श्लोक हमने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, यहाँ तक हमने इस लेक्चर में पढ़ा है। अब बाकी के श्लोक हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, इससे आपको हेल्प मिली हो तो इससे लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ताकि मैं उनको और अच्छे से कर सकूँ। Okay friends, bye, take care.